नमस्कार दोस्तों, हमारे देश में कितने ऋषि मुनि हुए जो हम सब आज याद करते हैं और उनके अच्छे अच्छे संदेश आज हम सब अपने जीवन में उतारते हैं और उतारना भी चाहिए। ईगो ईगो से यह देश तपस्या का सबसे बड़ा कण कण में विराजमान है तपोस्थली मेरा भारत। यह सदियों से लेकर आज तक धरती की कण कण तपोस्थली रही है। इस स्थली में श्री पुरुषोत्तम भगवान श्री राम जी जन्म लिए हैं अयोध्या में और माँ वैष्णो देवी का जन्म आप देख ही सकते हैं। आज कटरा में है, श्री कृष्ण भगवान है मथुरा में और आदेश कई ऐसे देवी देवताओं का आशीर्वाद आज भारत की धरती पर रही है। यही है मौजूदा है हमारे देश में हिमालय पर्वत जो संदेश दे रही है, सुरक्षा भी दे रही है और हर तरह के हम सबको एक साथ लेकर चल रही है ही है। आज विराजमान है माँ के चरण में वैसे ही आप जानते हैं माँ की धरती भारत की धरती है, कण कण में विराजमान है। हमारे देवी देवताओं का आशीर्वाद है, हमारे पूजनीय साधु सन्यासियों जो स, स, सनातन धर्म की रक्षा करते आ रहे हैं। आज प्रयागराज चले जाइए, अयोध्या, बनारस और हरिद्वार, उज्जैन, ऐसे कई तीर्थ स्थान हैं भारत में कि आप देखकर ऐसा लगेगा कि आज सनातन धर्म का जो परंपरा है आज यहाँ पर विराजमान है और साक्षात्कार आज हम देख सकते हैं। हमारी सभ्यता, रीति रिवाज हम सब जो है पुराने हैं और यह सनातन धर्म से चली आ रही आज भी जीवन का एक अलग संदेश कण कण में दे रही है। जब यहाँ की जल की धाराएँ देखते हैं तो आवाज़ देती हैं हम सबके महापुरुषों की कि आप देखिए हम आज भी अपनी सनातन धर्म का पालन कर रहे हैं। आप भी पालन कीजिए और धरती को स्वर्ग बनाइए और अच्छे विचार लाइए। हम सबको सामाजिक रास्ते और भी कई ऐसे हैं जो हमारे साधु संन्यासी लोग हमें संदेश देते रहे हैं, चाहे कोई भी हो। आज भारत को ही नहीं अपितु पूरे विश्व को शांति प्रिय देखना चाहते हैं हमारे साधु संन्यासी। यही संदेश है, यही सबको लेकर चलने वाला सबसे बड़ा संन्यासी साधु संत हैं जो सबको एक रुतबा से देखते हैं और एक ही श्रद्धा से प्यार करते हैं। इसी को तो कहते हैं तपोस्थली भारत, ऋषि मुनियों की धरती पर आज कितने ऋषि मुनि को हम जन्म शताब्दी याद भी नहीं रख पाते। यदि आप रखते हैं तो आप हमें वीडियो भेजते रहिए, हम लगातार आपकी आवाज़ें आपको प्रकाशित करेंगे और बताएंगे देश को, जनता को और देश दुनिया को। आज याद करते रहिए, पूर्वजों की याद करना हमारा सबका सबसे बड़ा कर्तव्य है और सबसे ज़्यादा आप अपने घर के बुजुर्गों का, साधु सन्यासियों का, आप उन्हें प्यार मोहब्बत और एक जो है एक अलग से अगर उन्हें भूख लगा है तो आप ज़रूर से ज़रूर उन्हें खाना खिलाइए। यही तो है मेरा भारत तपोस्थली जो लेके सबको चलती है। और आगे की रिपोर्टिंग देखिए, राजेश गुप्ता जी कानपुर से लगातार हमारे साथ शेयर कर रहे हैं।
नमस्कार, मैं कानपुर से राजेश गुप्ता, असीसीफ चीफ कानपुर, आप सबका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। आपको पता है कि आज जो है हमारे देश में तमिल कैलेंडर के हिसाब से जो महीना चिथराई का आता है, उसमें हम पूजनीय रामानुज जी की जयंती को मनाते हैं और उस उपलक्ष्य में हम आप सब लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं देते हैं। आप लोगों को पता है कि हमारे रामानुज जी जो थे बहुत ही वैष्णव धर्म को लेकर चलते थे और उन्होंने इस धर्म को उठाने के लिए बहुत सी यात्राएं की और साथ ही साथ योग भक्ति का अभ्यास के लिए उन्होंने कई लोगों को प्रचार प्रसार के लिए इसके संदेश दिए। साथ ही साथ हमारे रामानुज जी ने इस संसार में रहकर लोगों को बताया कि वैष्णव मठ को कैसे हम स्थापित करें और कैसे हम जो है आगे इस वैष्णव मतों को लोगों को प्रचार प्रसार के माध्यम से ज्ञान दें, जिससे कि हमारे देश में ये अच्छी तरह से लोगों को ज्ञात हो जाए कि वैष्णव मत क्या है, वैष्णव मठ क्या है। और उन्होंने इसके लिए बहुत ही कठिन प्रयास से इस चीजों को लाने के लिए उन्होंने कठिन से कठिन काम किया। वास्तव में वो आज उनके चरणों में हम नमन करते हैं और उनको शीश नवाते हैं कि उन्होंने हमारे देश को ये चीज दी। आदरणीय रामानुज जी ने जो है कुछ कार्य ऐसे किए जो हम उनको नवरत्न से भी पुकारते हैं और साथ ही साथ जैसा कि लिखा हुआ है पुराणों में, उनकी किताबों में, कहानियों में कि उनको लक्ष्मण का भी अवतार माना जाता है कि वो श्री रामचंद्र जी के छोटे भाई श्री लक्ष्मण जी के अवतार हैं या उन्हीं के रूप हैं और उन्होंने यीशु के उसी रूप में आकर इसका प्रचार प्रसार किया। साथ ही साथ आप लोगों से एक बहुत बड़ी विनती और बहुत बड़ी मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, या कहिए कि मेरा आग्रह है कि साधु संतों का आप जो है सम्मान करें, उनको जो है उनकी इज़्ज़त करें, उनको जो है किसी भी तरह का अत्याचार या उनके ऊपर कोई भी जघन अपराध ना करें। जैसा कि आपको पता है कि बुलंदशहर में भी जो है हमारे साधु संतों के ऊपर अत्याचार हुआ है, घटना हुई है तो उसके लिए हम जो है बहुत ही दुखित शोक संदेश प्रेषित करते हैं कि इस तरह की देश में जो घटनाएँ हो रही हैं वो हमारे लिए अच्छी नहीं है। हम सब पढ़े लिखे लोगों के लिए ये मेरी विनती है कि आप सब लोग जो है धैर्य से काम करें और कोई भी बात को समझकर उसको अच्छे से ज्ञान करके, उसको जान करके, उसको कंफर्म करके ही इस तरह की बातों में आए कि कहीं ना कहीं आप में मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है या कोई किसी तरह का लालच हो रहा है या कोई किसी तरह की बात हो रही है जो आज हमारे साधु संतों के ऊपर इस तरह के अत्याचार हो रहे हैं। मैं आप सब लोगों को इस श्री रामानुज जयंती के ऊपर आप सब लोगों को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएँ देते हैं और आशा करते हैं कि आप इस लॉकडाउन के पीरियड में कोई भी कार्य ऐसा नहीं करेंगे जो हमारे देश के, हमारे विश्व के के लिए हित करना हो। इसलिए आप सब लोग जो है शांति के साथ सभी का सम्मान करें, सभी बुज़ुर्गों का सम्मान करें, सबको इज़्ज़त दें। यही हमारा देश की संस्कृति है, यही हमारा देश का धरोहर है, यही हमारे देश की एक सम्मान की बात है और इसको लेके चले। ये मेरा बारंबार आपसे प्रणाम और विनती है। जय हिंद, जय भारत।
यह धरती साधु सन्यासियों से बना है और महापुरुषों से बना है, इसलिए साधु सन्यासियों का सम्मान, मान सम्मान कर कीजिए, नहीं तो सच्चे ईमानदार साधुओं की तपस्या व्यर्थ गई तो ब्रह्मांड और धरती ही पलट जाएगी। इसलिए अपने साधु सन्यासियों की पूजा करो, तभी कल्याण होगा। मानव का आज गुरु शंकराचार्य जी का जयंती पर सभी देशवासियों का हार्दिक शुभकामनाएँ और अपने अपने घरों में दीप प्रज्वलित कर साधु सन्यासियों की शक्ति बढ़ाएँ। आगे एक रिपोर्टिंग देखिए राजेश गुप्ता जी aajsubahtimes इंटरव्यू में।
को अच्छे से ज्ञान करके, उसको जान करके, उसको कंफर्म करके ही इस तरह की बातों में आए कि कहीं ना कहीं आप में मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है या कोई किसी तरह का लालच हो रहा है या कोई किसी तरह की बात हो रही है जो आज हमारे साधु संतों के ऊपर इस तरह के अत्याचार हो रहे हैं। मैं आप सब लोगों को इस श्री रामानुज जयंती के ऊपर आप सब लोगों को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएँ देते हैं और आशा करते हैं कि आप इस लॉकडाउन के पीरियड में कोई भी कार्य ऐसा नहीं करेंगे जो हमारे देश के, हमारे विश्व के के लिए हित करना हो। इसलिए आप सब लोग जो है शांति के साथ सभी का सम्मान करें, सभी बुजुर्गों का सम्मान करें, सबको इज्जत दें। यही हमारा देश की संस्कृति है, यही हमारा देश का धरोहर है, यही हमारे देश की एक सम्मान की बात है और इसको लेके चलें। ये मेरा बारंबार आपसे प्रणाम और विनती है। जय हिंद, जय भारत।
नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें और आइकॉन को ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।